वाही गुरुची का खलसा, वाही गुरुची की पते, आज हम विद्यार्थी यानि स्टूडन्ट की बात करने जा रहे हैं कि विद्यार्थी अपने जीवन में गुर्बानी से कैसे फायदा ले सकते हैं, कैसे गुर्बानी उनका मार्क दर्शिक बन सकती हैं उसी के बारे में थोड़ी सी हम सब मिल जूर कर बात करेंगे तो आज हम मिलकर साथ तिप्स गुर्मानी में से जानेंगे जिससे विध्यारति को पढ़ाई में और जीवन में फायदा होना पहला है पाट को ध्यान पूरवक समझे अगर अध्यापक जो पढ़ा रहा है उसे पूरे ध्यान से सुने या फिर जो सलेबस आप पढ़ रहे हैं उसे पूरे खोश में और मन लगा कर पढ़े तो आपका आधा काम तो यहीं समाप्त हो जाता है दूसरी बात कि अगर मन लगा कर सोना जाए जो आप पढ़ रहे हैं अगर उसे सुने तो इससे आपके सुनने और साथ ही में समझने की शम्ता बढ़ती है और अगर इसके वपरीद पढ़ने या समझने के दोरान टीचर के लेक्चर के दोरान ध्यान कहीं और हो मन कहीं और ही भटक रहा हो तो इससे आपको दो नुकसान होते हैं पहला जो वक्त आपने गवाया है यानि मन जब भटक रहा था कहीं और सोच रहा था तो वक्त हमारा जो गुम हो गया है उसे आप फिर दुबारा भर नहीं पाएंगे दूसरा जिस टोपिक को आपने मिस कर दिया है वह एक बोज बन जाएगा आपके सिपर और फिर उसी को दुबारा याद करने में और मेहन करनी पड़ेगी इससे अच्छा है जब आपको कोई पढ़ा रहा है को टीचर आपको लेक्चर दे रहा है जब आप खुद पढ़ रहे हैं तो पूरे ध्यान से पढ़े पूरा मन लगा कर उसे सुने समझे और गुर्बानी की ये पंक्ती भी याद रखे जिसमें गुरु सहीब जब जी सहीब में समझाते हैं कि अगर ध्यान लगा कर सुना जाए तो मन सब कुछ प्राप्त कर सकता है गुरु सहिब फरमाती है कि सुने आया ये पढ़ पढ़ भाव है माar सुन्द जाक न, सहिधित्यान perform शुनिー से ध्यान लगाकर सुनने से आप जो चाहिए प्राप्त कर सकते हैं गुरु साय फर्माती है कि अगर मन लगाकर सुना जाए तो मान प्राप्त होता है, इज्जत प्राप्त होती है, सहच प्राप्त होता है, अगर हम में सहच आ जाए तो हर काम आसान हो जाता है, और हर काम में, हर विशे में, हर जगे में मन लग जाता है, सो हमने जाना कि मन लगाकर पढ़ने से या सुनने से पढ़ा हुआ या सुना हुआ बहुत आसानी से समझ आ जाता है इसलिए अगर आप पढ़ रहे हैं या फिर सुन रहे हैं तो उसमें अपना ध्यान जरूर लगाए, आपको जूरूर इसमें फैय enslदा होगा दूसरा जो याद करना है उसे समझे भी विद्यारतों में ये बड़ी मुश्किल होती है कि वैस याद बहुत करते हैं नगर फिर भूल जाते हैं जिसका में कारण ये होता है कि जो पढ़ा है उसे समझा नहीं है जैसे कि गुरुप पाश्या एक बहुत प्यारी सीख हमें देतिक में फरमाते हैं कि पढ़े हैं नहीं भेद बुझे हैं पावणा अर्थाब केवल पढ़ने से नहीं बलके जो पढ़ा है उसे समझने से पूरा भेद समझ में आता है जैसे आप कोई चेप्टर पढ़ रहे हैं जो आप कोई पर्टिकूलर सब्जेक्ट समझ रहे हैं चाहे वैं इंग्लिश का है या मैथ का है साइंस का है या सोशल स्टड़ी कोई भी है आप जब बिना समझे पढ़ते जाते हैं तो आपकी समझ में कुछ नहीं आएगा क्योंकि आप केवल इंफॉर्मिशन इकठी करें हैं समझ नहीं रहें उसे जान नहीं रहें सो इसलिए सबसे जरूरी है कि जब भी आप किसी चैप्टर को पढ़ें तो उसे अच्छी तरह समझे भी उसकी तह तक चाहें आज कल तो ये सब करना बहुत ही आसान है पहले तो ट्विशन रखनी पढ़ती थी अगर आप अपने चैप्टर का नाम केवल नेट पर डाले या फर यूट्यूब पर तो आपको तुरंत लाकों अप्शन मिल जाएंगे आपका जो चैप्टर है आपको बहुत ही आसानी से वैं समझा देंगी जिससे आप अपने चैप्टर को बड़ी ही इसानी से समझ सकते हैं अगर आप अपने विश्य को बहुत अच्छी तरह से समझ गए तो वैं पढ़ा हुआ या समझा हुआ फिर कभी नहीं बुलेगा तो यह याद करने का बहुत ही अच्छा तरीका है तीसरा है खुद को पर्खो यह जानने का कि मुझे अब तक कितना समझा चुका है उसका सबसे अच्छा तरीका है कि खुद का टेस्ट करें खुद को खुद ही पर्खें यानि एक्जाम से पहले आप खुद अपना टेस्ट ले कि मुझे कितना अपने विशे के बारे में पता है गुर्वाने इस विशे के बारे में समझाती है कि अगर खुद को पर्खा जाए तो आप विचार ना रोगाए कोई अर्थात के जो खुद की विचार करता है जो खुद को खुचता है उसे फिर जीवन में रोणा नहीं पड़ता क्यों रोणा नहीं पड़ता क्योंकि उसे पता होता है कि मैं कितना जानता हूं उसने खुद को परक लिया है उसने खुद को जान लिया है कि मैं कितना कर सकता ह इस सब का उसको इल्म हो जाता है और उसे ये भी पता चल जाता है कि मुझ में क्या खामी रह गई है सो अगर आप खुद को परकते हैं, खुद का टेस्ट करते हैं तो इससे आपको दो फाइदे होते हैं पहला कि हमें पता चल जाता है कि मैं अपने विशे को कितना समझ चुका हूँ, ये आपको मोटिवेशन देता है, दूसरा कि जिस विशे में हम कमजोर होते हैं, उसे समझने का हमें मौका मिल जाता है. तो आप खुद का टेस्ट लें, आप चाहें तो खुद कौपी पर सवाल लिख कर जवाब दे सकते हैं, लेकिन इससे भी अच्छा तरीका ये होता है कि अपने मा बाप, बाई बहन जा दोस्त के मदद ली जाएं, वे आपसे सवाल पूछें और आप उसके जवाब दें, उसस आपको पता चलेगा कि आप कितना जान चुके हैं और कितना और याद करना समझना बागी है। चौता है दोस्ती अच्छे साथियों के साथ रखें ये बात बहुत ही जरूरी है कि आपकी दोस्त कुन है क्योंकि अगर आपके दोस्त वे हैं जो पढ़ने से आपको रोकते हैं क्लास लगाने से रोकते हैं तो उनसे दोस्ती सही रहे हैं क्योंकि जो काम हम करने आए हैं उसी काम से वह आपको दूर कर रहे होते हैं, यानि आपको आपकी मिशन से भढ़का रहे होते हैं, तो दोस्ती उनसे रखें जो आपको याद दिलाए कि हमारा यहां आने का क्या मक्सद है, गुरु सेब का ये फुरमान भी याद रखें कि जैसी संगत होगी, वैसा ही परिणाम भ खाए, सो अपनी संगत को यानि अपने गुरुप को सुधारे, अच्छे दोस्तों से दोस्ती करे, अगर आपके गुरुप में कोई गलत है, तो उसे सहीर आप पर लाएं, ये भी दोस्ती का एक फर्ज है, उसके बाद है, अपना सारा होमवर्क वक्त पर पूरा करें, ये बहुत ही एहम हैं, अगर हम होमवर्क वक्त पर करें, तो हम बहुत सारी परिशानियों से बच जाते हैं, जैसे कि अगर आज का काम आज नहीं किया, तो कल चिंता में गुजरेगा, तो वह चिंता आपका पूरा दिन खराब कर देगी, इसके वब्रीत अगर आप जो काम मिला ह उसे पूरे वक्त पर करते हैं तो हम आने वाले पल को भी enjoy कर सकते हैं क्योंकि आपके मन पर कोई बोज नहीं कोई सवाल नहीं है और गुर्बानी का ये फिर्मान भी आप हमेशा याद रखें कि आज का काम आज ही करें आज का काम कल पर मत छोड़े अर्थाथ जो काम कल करना है उसे आज पूरा करें और जो आज करना है उसे अभी पूरा करें क्योंकि जब वक्त टाशंचे निकल जाएगा तो फिर हाथ में केवल पस्चा ताभी रह जाएगा वे काल बनकर आपका पूरा कैरियर खा जाएगा इसलिए जो काम मिला है उसे वक्त पर पूरा करें छेवार टिप्स है कि कभी आलस मत करें अक्सर ही बिना किसी काम कि अगर आप छुटी करने की आदत खुद में पाल लेते हैं तो आप कभी काम यब नहीं हो पाएंगी क्योंकि आलस जीवन बरबाद कर देता है साथिव आप कभी किसी बड़े इंसानों को पड़ कर देखें वे कभी भी काम से चुटी नहीं लेते हैं चाहे वे बीमार ही क्यों नहीं हो क्योंकि एक भी दिन आलस के कारण चुटी करना आपको कई दिन पीछे दिकेल देता है इसलिए आलस का त्याग करें गुरु सहब का ये वचन भी आप याद रखें कि मानमुख को आलस घुनों, फाथी, उजाडी मानमुख बहुत आलस ही होता है और वह अपने आलस में ही फसा रहता है वह आलस ही उसका पूरा जीवन उजाड देता है तो आपने मनमुख नहीं बढ़ना है अपने मन की बात नहीं सुननी है बलके आपका उद्देश क्या है उस पर ध्यान देना है उसकी सुननी है और कभी भी क्लास मिस नहीं करनी है साथवा है अपने डर पर काबो रखी एक बच्चे के मन में बहुत तरह के डर होते हैं जिन में सबसे बड़ा डर है प्रिक्षा का और इसके इलावा दूसरा डर है कि मैं अगर क्लास में खड़ा होकर कोई सवाल पूछता हूँ तो कहीं मेरा मजाक ही न मन जाए ये डर उसके अंदर होता है परांतो आप सब ये मन में बसा लें कि अगर आप आज नहीं बोलेंगे तो सारी उमर पश्टाएंगे कि मैं सही समय पर चुप क्यों रहा जीखा ही सिखा है अगर आपके करम सही है तो नतीजा भी सही होगा सो डर्ये मत क्योंकि डर कोई वस्तू नहीं है यह कि इवल मन का शोर होता है गुर्बानी की ये पंक्ति याद रखें के डर डर परणा मन का सोर रहा अर्थाथ जो डर है वो कीवल मन का शूर है डरते रहना या डर के महौल में जीना यह और कुछ नहीं मन का शूर है अगर इसे आप दूर कर लेते हैं तो आगे जाकर यह आपकी केरियर के लिए बहुत फायते मन हो रही है So यह थे साथ टिप्स इसके साथ मैं तीन टिप्स और आपको जल्दी से संशेप में बताने जा रहा हूँ जैसे के पहला है नेन पूरी लें टाइम पर सोने की आदर डालें तकरीबन आठ से नो घंटे जरूर सोई कितना भी जरूरी काम क्यों ना हो आप उस काम को वक्त पर खत्म करें अगर वह जरूरी नहीं है तो उसे वही रोक कर टाइम से सो जाए उसके बाद अगर आपको कोई सवाल समझ नहीं आरा और आप ये भी जानते हैं कि मुझे इसका जवाब पता है मगर इस वक्त मेरे दमाग में बिलकुन नहीं आरा तो आप कुछ पल के लिए ब्रेक लें थोड़ी सी वोक करें और आप हैरान हो जाएंगे कि वापस आते हाते आपको आपका जवाब मिल जाएगा क्योंकि आपका जवाब आपके शांत रहने में होता है उसके साथ ही जब आप सोवे उठें और रात को जब सोएं तो पाठ जरूर करें गुरुबानी जरूर पढ़ें ये पाठ आपकी जीवन को भी अच्छा बनाता है आपके दिन को भी अच्छा बनाता है और आपकी रात को भी रात को जब सोहिलावाने का पाठ करके सोते हैं तो हम परेशाने से मुक्त होकर सो पाते हैं तो कोशिश करें कि गुर्बाने को पढ़ें समझें जैसे जैसे हम गुर्बाने को पढ़ते चले जाएंगे हम खुद को और भी अच्छी तरीके से जान पाएंगे और जो कमिया हम में हैं उसे दूर कर पाएंगे और हाँ एक और बात कि स्टूडेंट विद्यारती हम सभी हैं कासकर के सिख जिनके नाम में ही सिख है यानि लर्नर है वो सिख्यारती है वह सारी उमर सीखता ही रहता है और हम सब विद्यारती हैं हमें सारी उमर सीखना ही सीखना है तो ये सारी टिप्स नाकेबल विद्यारतियों के लिए बलके हम सब के लिए भी है तो इसी के साथ आज की वीडियो की समापती है वीडियो बनाते हुए तमाम कलतियों के मैं शमा चाहता हूं और धन्यवाद करता हूँ फ़ायब शेरी गूरू ग्रांद सेयम जी का जो हमें इतने प्यारे प्यारे कन परतान करते हैं और धन्यवाद आप सभी का अपना समय देने के लिए वाहिकुर्जी का खाल्शा, वाहिकुर्जी की पती員 झाल झाल